आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि स्लीपिंग टेक्निक कैसी होनी चाहिए pregnancy में, क्योंकि जब महिला प्रेग्नेंट होती है तो सब कुछ बदल जाता है उसकी लाइफ में। क्या क्या दिनचर्या होगी, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, और क्या कैसे सोना चाहिए और कैसे नहीं सोना चाहिए, ये भी इसमें शामिल है। तो आज मैं इसी बारे में बात करूंगा कि कौन-कौन सी स्लीपिंग पोजीशन होती है बच्चे और गर्भवती महिला के लिए दिक्कत पैदा कर सकती है, और कौन-कौन सी टेक्निक होती है जिसे अपनाना चाहिए pregnancy के बाद में। मेरा नाम है अशोक और मैं हूं एम्स में, और आज मैं बात करूंगा हर एक पोजीशन के बारे में जो महिला के लिए खतरनाक हो सकती है और कौन सी पोजीशन है जो बेस्ट हो सकती है। तो ये वीडियो इसलिए भी खास है क्योंकि मेरे जितने भी पुराने वीडियो हैं चैनल पे, उन पे मैंने वॉइस ओवर कर रखा है। तो ये मेरा पहला वीडियो है जिसमें मैंने अपना फेस दिखाया है। तो स्टार्ट करते हैं। जो पीछे आपको जो ये डायग्राम दिख रहा है, ये गर्भवती महिला का एक चित्र है जो थ्री डी में है। मैं इसके माध्यम से बताऊंगा कि क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है गलत टेक्निक के सोने की वजह से, क्योंकि ये जो गर्भाशय दिख रहा है आपको, इसकी साइज बढ़ी हुई है और ये चारों तरफ दबाव डाल रहा है। तो जहां जहां ये दबाव डालेगा ना, वहां वहां ये दिक्कत पैदा करेगा। जैसे कहाँ दबाव डाल रहा है, आंतों के ऊपर दबाव डाल रहा है। अगर आंतों के ऊपर दबाव डाल रहा है तो क्या होगा, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, और महिला अगर गलत तरीके से सोएगी तो पेट में दिक्कत होगी। दूसरा, अगर और गलत तरीके से होती है किसी गलत टेक्निक से, तो जो नीचे ब्लैडर है, नीचे की तरफ जो ब्लैडर है, इस पे भी दबाव पड़ेगा, तो बार बार पेशाब आने की दिक्कत भी होगी, क्योंकि साइज बढ़ने की वजह से चारों तरफ दबाव डाल रहा है। और दूसरी, दूसरी जो दिक्कत है वो सबसे बड़ी दिक्कत है, वो है रीढ़ की हड्डी की तरफ जो नसें आ रही है उनके ऊपर दबाव डालेगा गर्भाशय। तो क्या होगा, गर्भाशय के दबाव डालने की वजह से जो नीचे की तरफ खून की सप्लाई होनी होती है बॉडी में, वो नहीं होगी सही से, तो स्वेलिंग हो जाएगी। जैसे कि मैं एक चित्र में दिखाता हूं आपको। जैसे चित-, जैसे ये चित्र दिख रहा है आपको, इसमें क्या है, जो नीचे की तरफ जो खून की सप्लाई लेके जा रही है वो जा रही है लाल कलर की, जो दिख रही होगी आपको, तीर का निशान बना हुआ है, ये नीचे की तरफ खून लेके जाती है। और ये कहाँ होती है, रीढ़ की हड्डी के पास में होती है। रीढ़ की हड्डी के पास में होने की वजह से क्या होता है, यहाँ पे जो गर्भाशय है वो चारों तरफ दबाव डाल रहा है, चारों तरफ दबाव डाल रहा है, तो यहाँ पे भी दबाव डालेगा इनके ऊपर। तो इनके ऊपर दबाव डालने से क्या होगा, जो ये खून जा रहा है और जो ये वापस आ रहा है ना, ये प्रॉपर नहीं हो पाएगा। इससे क्या होगा, पैरों में सूजन हो जाएगी, पैरों में सूजन होने लग जाएगी, जिसको हम एडिमा बोलते हैं, क्योंकि यहाँ खून का भराव हो जाएगा। इससे क्या है, पैरों में दर्द होना, ऐसे सूजन आना, ये दिक्कतें हो जाएगी। और जो बच्चे की तरफ ब्लड सप्लाई आ रही है मदर की तरफ से, उसमें भी दिक्कत आएगी। तो क्या होगा, गर्भाशय में डिस्कम्फर्ट होगा और मरोड़ आना शुरू हो जाएगी। जैसे ये बच्चा है, ये गर्भाशय में है, तो यहाँ से जो सप्लाई आ रही है, खून की सप्लाई आ रही है मदर की तरफ से, जहाँ से खून की सप्लाई आ रही है मदर की तरफ से प्लेसेंटा के थ्रू, तो वो भी सही से नहीं हो पाएगी। इससे क्या होगा, गर्भाशय की तरफ ऐंठन होना शुरू हो जाएगी। कभी कभी ऐसे डिस्कम्फर्ट लगेगा, बच्चा लाते मारेगा, तो कभी कभी गलत टेक्निक की वजह से बच्चा भी रात को लाते मारता है। तो मैं बताता हूं कि कौन सी टेक्निक सही हो सकती है आपके लिए। जैसे एक नॉर्मल इंसान होता है, वो सिर्फ दो ही तरीके से सोता है। जैसे पहला तरीका है कि वो सीधे सोएगा, सीधे सोएगा उसमें भी दिक्कत है, pregnancy में सीधे भी नहीं सोना है। और दूसरी टेक्निक है, ये भी खराब है, इसमें उल्टे होकर सोने से भी दिक्कत होती है। तो क्या क्या दिक्कत होती है, तो यहाँ बगल में लिखा हुआ है आपके यहाँ, ये सब कुछ लिखा हुआ है कि नीचे सोने से क्या क्या दिक्कत हो सकती है, और पीछे पीठ के बल सोने, जिसको अपन सुपाइन पोजीशन बोलते हैं, इसकी वजह से क्या दिक्कत हो सकती है। तो जैसे बात करते हैं अपन पेट के बल सोने की वजह से क्या होता है, तो ये पूरी pregnancy में ही नहीं सोना, जब कंसीव हुआ है उसके बाद से ही नहीं सोना, सात से आठ वीक के बाद कभी भी नहीं सोना उल्टे होके, क्योंकि इससे क्या होगा, जो गर्भाशय है ये साइज में बढ़ने लगेगा, तो क्या होगा, चारों तरफ दबाव डालना शुरू करेगा थोड़ा थोड़ा, तो और ये जो गैस्ट्रिक है, ये स्टमक है, यहाँ पे भी दबाव पड़ेगा, इससे क्या होगा, पेट की दिक्कतें होना शुरू हो जाएगी। तो ये वाली जो पोजीशन है, ये वाली, ये इसको प्रोन पोजीशन बोलते हैं अपन, प्रोन पोजीशन, इसको तो कंप्लीट अवॉइड करना है pregnancy में, कभी भी नहीं अपनाना है, चाहे वो pregnancy की शुरुआत ही क्यों ना हो। दूसरी टेक्निक है सुपाइन, मतलब पीठ के बल लेटना। ये जो टेक्निक है ना, इससे भी अवॉइड करना है pregnancy में, दूसरे और तीसरी तिमाही में इसको अवॉइड करना है, क्योंकि साइज बढ़ चुकी है ना दूसरी तीसरी तिमाही में, तो वो इतनी बढ़ जाती है कि ये चारों तरफ दबाव डालती है। और मैंने पहले ही बताया आपको कि यहाँ जो खून की सप्लाई आ रही है, हार्ट से खून की सप्लाई आ रही है दिल से, वो प्रॉपर नहीं हो पाएगी, क्योंकि यहाँ पे दबाव डाल रहा है चारों तरफ, चारों तरफ दबाव डाल रहा है, तो क्या होगा, ये, ये नसों पे भी दबाव डाल रहा है, इससे पैरों में सूजन होना शुरू हो जाएगी, जिसको हम एडिमा बोलते हैं। तो ये दिक्कत इसकी वजह से हो सकती है। तो हमें ये जो पोजीशन होती है सुपाइन पोजीशन, ये दूसरे और तीसरी तिमाही में तो बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए। तो कौन सी टेक्निक अपने अपना हमें अपनानी चाहिए, तो वो मैं बताता हूं आपको कौन सी टेक्निक अपने हमें अपनानी चाहिए।
तो हमें अपनानी चाहिए जो साइड लाइन पोजीशन होती है, मतलब करवट दाएं या बाएं किसी भी साइड, लेकिन हमें प्रेग्नेंट महिला को यही एडवाइस करते हैं कि आप करवट लेके सोएं, दाएं हो या बाएं हो, क्योंकि इससे क्या होता है, जो गर्भाशय होता है इसकी साइज बड़ी बढ़ गई, इसका वजन बढ़ गया, तो ये जो दबाव डालेगा ना, अब कहाँ पे डाल रहा है, बेड के ऊपर डाल रहा है, क्योंकि ये रीढ़ की हड्डी में भी दबाव कम डाल रहा है, ब्लैडर पे भी दबाव कम डाल रहा है, और जो ये और ये स्टमक पे भी दबाव कम डालेगा। स्टमक में कम दबाव डालेगा तो क्या होगा, एसिडिटी की प्रॉब्लम भी नहीं होगी, और बाकी पेट की जो प्रॉब्लम होती है, आते कॉन्स्टिपेशन होना, ये जो आते हैं, इन पे भी दबाव कम डालेगा। तो ये वजन कहाँ डाल रहा है, बेड के ऊपर। तो ये वाली पोजीशन को हम सजेस्ट करते हैं कि प्रेग्नेंट महिला जो है करवट लेके सोए, ठीक है। क्योंकि ये वीडियो था, ये एक जनरल अवेयरनेस के लिए था, ये उन महिलाओं के लिए जो फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट हुई है, या बहुत बार ऐसा क्वेश्चन होता है महिलाओं का कि हम कैसे सो सकते हैं, हमारे पैरों में सूजन हो रही है, बार बार पेशाब आ रहा है, बच्चा रात को लात मार रहा है। तो ये सारी चीजें मैंने बताई कि जो गर्भाशय होता है, जैसे जैसे इसकी साइज बढ़ती जाएगी ना, वैसे वैसे थोड़ी बहुत दिक्कतें तो होगी, लेकिन आप इन दिक्कतों को कम कर सकते हैं, क्योंकि गर्भाशय की साइज बढ़ गई, गर्भाशय की साइज टाइम के साथ साथ बढ़ेगी, जितना जितना समय बीतता जाएगा वैसे वैसे साइज बढ़ती जाएगी गर्भाशय की, और ये चारों तरफ जो है ना, ये दबाव डालना शुरू कर देगा। तो इसको हम कम कर सकते हैं, बिल्कुल तो खत्म नहीं कर सकते, लेकिन इनको कम कर सकते हैं अपन। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी देखा जाता है कि जैसे गलत तरीके से सोने की वजह से है ना, बच्चा रात को लात मारता है। वो क्यों मारता है, जैसे मैंने बताया कि ये जो प्लेसेंटा है, प्लेसेंटा यहाँ पे ब्लड सप्लाई कम होगी, क्योंकि ये रीढ़ की हड्डी के ऊपर दबाव डाल रहा है ना। अगर पीठ के बल लेटने की वजह से क्या होता है, सीधे जिसको मैंने सुपाइन बोला था, उस कंडीशन में क्या होता है, यहाँ पे भी ब्लड सप्लाई कम होती है और बच्चे को डिस्कम्फर्ट होगा, तो ये क्या करेगा, ये रात को लात मारना शुरू करेगा और नींद जो है वो पूरी नहीं हो पाएगी। तो ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने बताया कि कैसे एक प्रेग्नेंट महिला को कैसे सोना चाहिए, कैसे नहीं सोना चाहिए। अगर आपको भी कोई इश्यू है या कोई कंसर्न है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। Thank you so much.